आप सभी रेल अभियर्टियों को नमस्कार ये वीडियो आप ही लोग के लिए बनाई जा रही है जिन्हों ने रेलवे जॉब के लिए अपलाई किया है अपलाई करने वाले हैं पिछले वर्ष रेलवे ने बहुत भारी संख्या में एक लाख चौवन हजार यूथ को इंपलॉय किया है दिसंबर 2023 तक और जिनें पदस्तापित कर दिया गिया है यावर्शक्ता अंसार उन्हें ट्रेनिंग पर भेज़ दिया गिया है उन्हें का समयोजन कर लिया गया है और आज के रेट में रेल्वे मैन पाओर ऑप्टिमम लेबल पर है लेकिन ऐसी बात नहीं है कि और आउशक्ता नहीं है जिस तरह से रेल का रैपिड ग्रोथ हो रहा है जिस तरह से एक्समेंशन हो रहा है और चुकि एक ये स्टाफ सब्सक्राइब करेंगे हर वर्ष निवतिक प्रक्रिया जारी रखेंगे बिना गैप के जैसी जैसी वेकेंशी होगी ब fuer Neden आपकोर्स तो इसके हिसाब से हम र cafes क रिकूटनेंगे इसे अभी जन्मवारी की महिने में अल्पी कर नोरी और यूयाओ म में नेयक्सरिकेशन हूए और देसंबर में हम ALP का 5,696 लोगों का पैनल दे दे और जैसे ही पैनल वो समाप्त हो चुकि यह वेकेंसी एराइज होती जाती है तो अगले वर्ष के लिए भी हम कैलेंडर जारी कर दे इतना ही नहीं इतना ही नहीं जैसा कि स्टुएंट्स का भी जो हमारे यूथ हैं उनका काटेगरी में जिसमें 9,000 वेकेंसी हैं अल्मोस्ट अनुमानित वेकेंसी हैं उसके लिए भी हम ने एक टेंटेटिव कैलेंडर दे दिया है कि 9000 वेकेंसी को फेबरेरी के महिने में 2014 में नोटिफाई करेंगे और एक साल में यानि कि अगले साल फेबरेरी तक इसको कम्प् कर बाएं इसकी अलाबा रेल मंत्राले ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है एज रिलेक्शेशन दे करके कोवीट के टाइम में जैसा कि आप जानते हैं दो तीन साल तक परिक्षाएं करना संभव नहीं था नहीं हो सकी थी बहुत सारे केंडिट्स ओबरेज हो गय थे तो हमारे केंडिट्स जो वन्चीत रह गयते जो चूग गयते एक्जाम देने से अपियर हो पाएंगे आगामी होने वाले एक्जाम से तो बड़ा उनके लिए आउसर होगा और इस अंदर में मैं कुछ और बाते ही बताना चाहूंगा अपने अभियर्तियों को कि जब ही नोट तो बहुत से अभियर्ति बाद में बड़े हताश हो जाते हैं कि उनका फॉर्म रेजेक्ट हो गया है तो हम लोग ने देखा हमनों का अनभाव यह है विगत रिकूट्मेंट्स में कि बहुत से 5% के करीब ऐसे अप्लिकेशन्स रेजेक्ट हो जाते हैं जिनमें प्रॉपर से यह सब ठीक है लेकिन उन्होंने प्रॉपर ढंग से सिगनेचर नहीं किया है या प्रॉपर फोटो नहीं लगाया है उसकी वज़ा से यह कंपीटराइजड वे में वेरिफिकेशन होता है इस्कूट्नी होती है तो रेजेक्ट हो जाता है इसमें कोई हीमन कि सिगनेचर करना जो इंट्रोक्षन है उसके हिसाण से ओके रानिंग र्ईक में करना है ऐसे फोटोग्रास बहुत सारे फोटोग्राइप्स होते हैं जिनका रिजोलुशन सईना होता है रिजोलुशन सईही और गगाऊ-एथा बॉड़ी का अपना फोटोक्राफ देदें है या बहूँ से ऐसे के अनेज़ेष्ट होते हैं अभिरती होते हैं जो सेल्फी देदेогंचे और ऐसे भी केनिजेट्स होते हैं जो ग्रूप में फोटोग्राइफ जा देते हैं, प्रिफाई करना बड़ा मुश्किल होता है, और जैसा कि आप जानते हैं, आइडेंटिटी और जैनुनिटी सबसे इंपोर्टेन पार्ट है किसी भी रिकूट्मेंट प्रोसेस का, हमारी त इन सब बातों को सभी RRBs ने अपने वेब साइट पर दे दिया है, उसको आप देख सकते हैं, और ऐसे ही एज रिलेक्शेशन भी दे दिया गया है, तो हम सभी प्रतिबद्ध हैं, जो भी हमने कैलेंडर दिया है, जो भी शेडियूल दिया है, इसको हम लोग उस लक्ष को उसी शेडियूल के हिसाब से जितना रिक्रूट्मेंट है, इसको हम कम्प्लीट करनें, और अब आपकी बारी है, कि आप जो शेडियूल दिया गया है, उसके हिसाब से तैयारी करें, अब आप जी जान से लग जाएं, एक्जाम देने के लिए, तो मेरी तरफ से, हमारी तर करें, और मेरे हर अपडेस्क आपको मिले, इसके लिए बैल आइकन जरूर दबाईएगा, आप सभी को मेरी धेर सारी शुब कामना है,